हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक जिसका नाम है Walden. यह एक तालाब का नाम है, पॉन्ड का नाम है, जिसके लेखक हैं Henry David Thoreau, जिनका जन्म 12 जुलाई 1817 ईस्वी में मैसाचुसेट्स में हुआ था तथा उनकी मृत्यु 6 मई अठारह ईस्वी में हुई थी। इसको पब्लिश करवाया गया था 9 अगस्त अठारह ईस्वी में और इसका जेनर है मेमोयर। ओके, तो इसमें जो थोरियो हैं उन्होंने अपने जीवन के दो साल में जो उन्होंने अनुभव किया था उनके उसके बारे में उन्होंने बताया है। साथ ही साथ प्राकृतिक चीज़ों के महत्व के बारे में भी उन्होंने इसमें बताया है। ओके, तो जो Walden है इसका पहला जो चैप्टर होता है वह इकोनॉमिक अर्थव्यवस्था के बारे में बताया गया है। ओके, जो थोरियो बताए हैं, तो चलिए इसको स्टार्ट करते हैं। Walden नाम का एक पॉन्ड रहता है, पॉन्ड है जो कॉनकॉर्ड के पास मैसाचुसेट्स में है। ओके, जहां पर थोरियो Walden नाम के तालाब के बगल में अपने दोस्त राल्फ वाल्डो इमरसन से जमीन लेते हैं तथा वहीं पर अपना एक लकड़ी का केबिन बनाकर सन 4 जुलाई 1845 ईस्वी से लेकर 6 सितंबर अठारह ईस्वी तक साधारण जीवन व्यतीत करते हैं। मतलब वहाँ पर वो रहते हैं। वह वहाँ प्रकृति से अत्यधिक जुड़ जाते हैं। थोरियो वहाँ पर क्या करते हैं, खेती करते हैं, विभिन्न प्रकार की फसलें लगाते हैं तथा काफ़ी मात्रा में वे बीन्स लगाते हैं, बीन्स उगाते हैं तथा उन्हें बेचकर उन्हें बहुत सारा धन भी प्राप्त हुआ था। थोरियो कहते हैं कि हमें अपने जीवन के ज़रूरतों के आधार पर साधारण जीवन को ही व्यतीत करना चाहिए, जीना चाहिए और साधारण जीवन जीने के लिए पर्याप्त साधन हमें प्रकृति से ही प्राप्त हो जाती है। थोरियो वहाँ पर सुबह शाम पक्षियों की आवाज़ों को सुना करते थे तथा तथा सुबह और शाम मॉर्निंग इवनिंग को क्या करते थे, वो उस तालाब के आसपास क्या करते थे, घुमा भी करते थे, जिससे उन्हें अपने मन में बहुत ज़्यादा मात्रा में शांति मिलती थी। वे प्रकृति से ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में जुड़ना चाहते थे। उन्हें अब क्या बोलते हैं, पता चला कि वो रहते रहते कि उस Walden जो पॉन्ड है उसके पास से एक रेल मार्ग भी गुजरता है। थोरियो ट्रेन की आवाज़ें आवाज़ भी सुना करते थे। तो उन्हें तब यह लगता था कि देश जो है औद्योगिकरण की तरफ भी अग्रसर हो रहा है। इसके अलावा वे काफ़ी मात्रा में प्रकृति की बातें ही डिस्कस ही क्या करते थे कि प्रकृति जो है हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस रखता है, हमें उसके लिए क्या करना चाहिए, उससे जुड़े हुए रहना चाहिए ताकि हमारा जीवन सरल तरीके से व्यतीत हो, प्रकृति के साथ छेड़छाड़ नहीं करनी चाहिए। ओके, और उसके साथ साथ उनका जो आसपास रहने वाले जो लोग थे उनके साथ भी थोरियो का जो बिहेवियर था, तालमेल था, संबंध था, वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा था। मतलब सभी लोग उन्हें पसंद किया करते थे। थोरियो बताते कि वहाँ Walden के आसपास, उस Walden तालाब पॉन्ड के आसपास बहुत सारे पेड़ थे जिन्हें काटकर ट्रेन तथा जानवरों के द्वारा ढोकर वहाँ से ले जाया जा रहा था, जो थोरियो को पसंद नहीं आता है क्योंकि वे नहीं चाहते थे कि कोई भी प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करे। इसके साथ साथ थोरियो यह भी देखा करते थे कि वो जो तालाब था Walden तालाब, वहाँ पर कुछ मछुआरे आकर मछलियाँ भी पकड़ा करते थे। एक दिन थोरियो को किसी बिजनेस के सिलसिले में अपने दोस्त के पास जाना पड़ता है, तो उन्हें एक प्लेस है जहाँ पर उन्हें टैक्स देने के लिए कहा जाता है कि आपको यहाँ पर टैक्स पे करना होगा। ओके, तो वे क्या करते हैं, थोरियो वो टैक्स देने से मना कर देते हैं, जिस कारण से उन्हें एक रात जेल में भी बिताना पड़ता है। उसके बाद विंटर का मौसम आ जाता है, सीज़न आ जाता है जाड़े का, तो वे देखते हैं कि गिलहरी और लोमड़ी जो है अपना भोजन इकट्ठा कर रहे हैं ताकि वे ठंड के मौसम में आसानी से खा पी सके, रह सके, ज़्यादा परेशान ना होना पड़े उन लोगों को। ओके, तो थोरियो भी अपने उनका जो अपना लकड़ी का जो केबिन था उसको अंदर से क्या करते हैं, प्लास्टर करते हैं ताकि जो आ, सर्द के मौसम में जो ठंडी ठंडी हवाएं चलते हुए उनके कमरे के अंदर तक ना आए। और इसके साथ साथ वह रूम को गर्म रखने के लिए, मतलब उस केबिन को गर्म रखने के लिए वे वहाँ पर एक चिमनी भी लगाते हैं। ओके, ठंड का मौसम आ जाता है, Walden तालाब जो पौंड रहता है उसका पानी बर्फ की तरह जमने लगता है। अब सभी जानवर वहाँ से दूर जाने लगते हैं क्योंकि उन्हें अब उस तालाब में, उस पौंड में, Walden में पीने का पानी नहीं मिलने लगता, इसलिए पानी की तलाश में जहाँ पानी मिलेंगे जानवरों को आसानी से वो वहीं पर चले जाने लगे। एक दिन थोड़ी देखते हैं कि कुछ लोग बर्फ़ को, जो उस तालाब में, Walden पौंड में जो बर्फ़ जमा हुआ था उसको काट कर ले जा रहे थे। तो थोरियो भी क्या करते हैं कि अगले सुबह वहाँ उस तालाब के पास जाते हैं और उसके आसपास देखते हैं और वे भी मन में कुछ सोचते हैं और क्या करते हैं कि कुछ बर्फ़ को वो भी काट कर हटाते हैं। ओके, और उस Walden तालाब की गहराई को मापते हैं। तो गहराई को मापते हैं तो उन्हें पता चलता है कि ये जो तालाब है लगभग सौ फीट के आसपास गहराई है इस तालाब की। उसके बाद फिर ठंडा धीरे धीरे समाप्त हो जाता है विंटर सीजन और अब आने लगता है स्प्रिंग सीजन। ओके, बसंत का मौसम आने लगता है तो बर्फ़ धीरे धीरे पिघल कर क्या होने लगता है, पानी बनने लगता है। तो जिस कारण से सभी जानवर धीरे धीरे क्या होने लगते हैं, पुनः वापस आने लगते हैं। इसके साथ साथ प्रकृति भी बस आ, क्या बोलते हैं, हरी भरी होने लगती है। फिर से चारों ओर पेड़ पौधे हरा भरा दिखने लगते हैं, लहलहाने लगते हैं, फल फूल खिलने लगते हैं। ओके, अब जो है थोरियो अट्ठारह ईस्वी में वहाँ से वो वापस आ जाते हैं। उन्हें पता चल जाता है इतने दिनों, मतलब दो साल जो उन्होंने समय व्यतीत किया था, इससे उन्हें पता चल गया था कि प्रकृति हमारे जीवन के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इसके साथ साथ वो ये भी कहते हैं कि हमें अपने सभ्यता के साथ भी क्या होना चाहिए, हमेशा जुड़े हुए रहना चाहिए। और इस तरीके से जो ये टॉपिक है वो समाप्त हो जाता है। दोस्तों अगर यदि ये टॉपिक आपको समझ में आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। Thank you so much.